आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। भाई एक बात बताओ, वॉइस की प्रॉब्लम नहीं आ रही है? नहीं आ रही है, क्योंकि मेरे पास तीन माइक है यार। चलो ब्लू येती का चौदह हजार का था, वो मैंने हटा दिया है, अब मैं स्नोबॉल लेके आया हूं। इसमें भी प्रॉब्लम है क्या? अब देखो, मुझे तो जब मैंने सुना तो वो नॉर्मल है, मतलब मुझे तो कोई प्रॉब्लम लगी नहीं। अगर इसके बावजूद ऑडियो में प्रॉब्लम आ रही है तो आप एक काम करो, आप हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे सुनो, क्योंकि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट पे हो सकता है ऑडियो धीमे है। तो ये आप करो, देखो होता है, नहीं तो मैं कुछ करता हूं फिर। फिलहाल एक बहुत ही खतरनाक न्यूज आ रही है कि भावर, भारत में, भावर, भारत में power crisis होने वाली है, क्योंकि coal demand जो है, देखिए डिमांड ज्यादा supply कम है, और ये खतरनाक होता जा रहा है। तो दोस्तों हम इसकी बात करेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे आए। तो भाई अभी आपने यूके में देखा था, पहले हम इस क्राइसिस को समझ लेते हैं, फिर देखते हैं मंत्री जी ने क्या बोला है। यूके में ऑलरेडी प्रॉब्लम है, power crisis चली रही है, आपको पता ही है। अब भारत लेटेस्ट कंट्री बना है। भाई अथॉरिटी ने ये वार्न कर दिया है कि जो देश के पावर प्लांट्स हैं, hazardously low on coal they are running. Coal की, कोयले की भारी किल्लत है। हमारे यहां जो इलेक्ट्रिसिटी आती है वो कहां से आती है? कोयले से। नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन, हम कोयले से बिजली बनाते हैं और आपके घरों तक आती है। तो अब प्राइमरी एनर्जी कंट्रीब्यूटर है ना, क्योंकि अभी ना हम न्यूक्लियर एनर्जी पे शिफ्ट हुए, ना ही हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर अभी उतना है कि पूरी देश को वो इलेक्ट्रिसिटी दे सके, तो कोयला है। ये चीज है, सत्तावन परसेंट ये कंट्रीब्यूट करता है। अब आप समझिए कि भारत 2040 तक, आ, अभी तो जो मैक्सिमम एनर्जी डिमांड है वो कोयला दे पा रहा है, लेकिन 2040 आते आते ये आधा हो जाएगा। डिमांड बहुत रहेगी और आधा supply रहेगा कोयले का। तो कोल क्राइसिस हो गई है भारत में, फेलियर ऑफ पॉलिसी कह लीजिए, supply नहीं हो रही है वो कह लीजिए। लेकिन इस समय जो पावर जनरेटर्स हैं, अच्छा इंपोर्ट, भारत कोयला बाहर से भी मंगाता है, ठीक है, कोयला बाहर बाहर से बाहर से भी मंगाता है, लेकिन प्रॉब्लम ये कि कोविड पैंडेमिक की वजह से वो भी बंद। इंडिया पावर मिनिस्ट्री कह रही है कि 135 पावर प्लांट जो ऑपरेट कर रहे हैं देश में, चार दिन का कोयला बचा है, that's it. अगस्त में बोला था कि लगभग तेरह दिन तक काम हो जाएगा, अभी चार दिन तक, क्योंकि तेरह दिन बाद फिर मंगा लिया गया था, लेकिन अब खाली चार दिन का कोयला बचा है, coal stocks. Central electricity authority, इनके डेटा के हिसाब से 135 कोल फायर्ड प्लांट में से जो 16 हैं उनके पास 29 सितंबर तक एक भी जीरो कोल स्टॉक्स थे। स्टॉक एकदम खाली हो गए थे 135 में से 16। 80% प्लांट्स जो हैं उनके पास एक हफ्ते से कम का स्टॉक बचा है।
ये चीज है, डिमांड बढ़ती जा रही है, सप्लाई कम है। तो इस समय भारत का पावर सेक्टर बहुत बुरे कंडीशन में है। भारत की जो डोमेस्टिक कोल सप्लाईज है, आपको पता ही है, वो इतनी एफिशिएंट नहीं है। कोल इंडिया लिमिटेड है जो हमारी कोल सप्लाई को देखता है, और भी है कोल इंडिया लिमिटेड जो पूरा जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन का तिरासी परसेंट कोल इंडिया लिमिटेड बनाता है। ठीक है, भारत का, भारत कोल इंडिया लिमिटेड में पूरी तरीके से डिपेंडेंट है। अब पावर मिनिस्ट्री के मारे तो कोल माइनिंग में जबरदस्त सितंबर में भयंकर बारिश हुई। बारिश की वजह से माइंस में आप नीचे थोड़ी ना जा सकते, पानी भर गया, जिसकी वजह से प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हिट हुआ। उसके बाद मॉनसून से पहले प्लांट्स अक्सर, इससे पहले क्या होता था, स्टॉक भर लेते, लेकिन वो भी नहीं भर पाए, स्टॉक भी नहीं है। कोविड नाइनटीन पैंडेमिक तीसरा रीजन, जिसकी वजह से power crisis और ज्यादा बड़ी होगी। पहले इन्वेस्टमेंट खूब होता था, लेकिन अब पंद्रह परसेंट से कम हो गया इन्वेस्टमेंट एनर्जी सेक्टर में। फाइनेंशियल स्ट्रेस और ज्यादा बढ़ गया। अब पावर मिनिस्ट्री ने पावर कंपनीज को यही बोला है कि भाई स्टॉक भाई स्टॉक बचा के रखो, क्योंकि जो डिमांड है वो तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, लेकिन सप्लाई हो नहीं रही है। मुश्किल दौर से हम बहुत ज्यादा गुजर रहे हैं। अब इंपोर्ट भी कॉस्टली हो गया है। इंपोर्ट कॉस्टली क्यों हो गया है? क्योंकि डिमांड जो है थर्मल कोल की भारत में लिमिटेड नहीं है। कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन बहुत सारे देशों में चल रहा है। ग्लोबल इकोनॉमी जो है वो अपना प्रोडक्शन जो है वो बढ़ा रही है। चाइना जो है वो बिगेस्ट कंज्यूमर ऑफ कोल है। चाइना में भी हमको काफ़ी शॉर्टेज देखने को मिल रहा है। और China biggest producer of coal भी है। कोल भी बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करता है, कंज्यूम भी करता है, प्रोड्यूस भी करता है। तो इसीलिए चाइना ने रिस्ट्रिक्शंस भी लगा दिए कि आप जो है ना, क्योंकि भाई कोल एक्सपोर्ट करोगे, चाइना कंज्यूम भी इस समय कर रहा है, वहां पे भी दिक्कतें हो रही है, तो उसने रिस्ट्रिक्शंस भी लगा दिए कि भाई कोल को एक्सपोर्ट आप ना करो। तो इसलिए पावर वो जो प्राइसेस हैं वो ऊपर जाएंगे ही जाएंगे, यही दिक्कत है। अब अगर कोल के प्राइस ऊपर जाएंगे, बिजली महंगी होगी, तो ऐसे भी महंगाई बढ़ेगी और power crisis भी होगी, बिजली कट्स भी होंगे। तो ग्लोबल थर्मल प्राइसेस जो हैं कोल के वो ऊपर गए हैं, जिसकी वजह से जो Indian power and manufacturing sector है वो ज्यादा कोल जो है वो हायर इनपुट कॉस्ट पे मंगा भी नहीं पाया। अब भारत कैसे इस कोल जो डिमांड आ रही है कैसे मीट करेगा? तो भारत के पास क्या चारा है? भारत के पास वही चारा है कि भाई जो प्रोडक्शन है वो बढ़ाया जाए, डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो है कोल इंडिया का वो बढ़ाया जाए। डोमेस्टिक प्रोडक्शन का मतलब है इनपुट कॉस्ट बहुत ज्यादा लगेगी, जो इस समय भारत के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होगी। ये चीज है। वैसे कोल इंडिया ये मतलब जो कंपनीज हैं वो आ, ये ऑलरेडी एडवाइजेबल रहता है कि आप अच्छा खासा रिजर्व जो है, स्टॉक जो है वो इक्कीस दिन का अपने पास लेके चलें, क्योंकि जब वो 21 दिन एग्जॉस्ट होंगे ना तो आपके पास फर्दर स्टॉक आ जाएगा, आप मंगा सकते हो। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। अब मंत्री जी का यही कहना है कि भैया देखो कोल की क्राइसिस तो बड़ी है, लेकिन अब अभी जाड़ा आने वाला है तो उसमें फिर जो डिमांड है इलेक्ट्रिसिटी की वो घट जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी बोलना है कि जो अनड्यू पेमेंट्स है कोल कंपनीज को, उनका पेमेंट जो है वो लटका रहता है, तो सरकार जो है वो रेगुलर पेमेंट करे ताकि कोल स्टॉक को बढ़ाया जा सके या बनाया जा सके जितना है। तो फिलहाल सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि कुछ भी तरीके से, किसी भी तरीके से इस कोल शॉर्टेज को कम किया जा सके। अब इसमें चाहे प्रोडक्शन बढ़ाना हो, चाहे बाहर से कोयला मंगाना हो, चाहे पेमेंट्स करना हो कंपनीज को ताकि कोल स्टॉक्स जो है वो वापस आ सके, तो ये कुछ ऑप्शन है सरकार के पास। ये लेक्चर था, देखेंगे दोस्तों वैसे आगे क्या होता है। फिलहाल अभी ऐसी कोई ऐसा power crisis होती नहीं है, चीजें अल्टीमेटली संभली जाती है और संभल जानी चाहिए। अब नहीं संभलेगी तो फिर देखेंगे क्या होता है, फिर क्या, फिर बिजली नहीं आएगी। अच्छा अक्टूबर चल रहा है, थोड़ा मौसम अब ठंडा होने वाला है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से siddhant agnihotri साइनिंग ऑफ।